Good morning twelfth class. Last video में हमने भ्रूण का अध्ययन पढ़ा था, ठीक है, और उसका विकास कैसे होता था वो पढ़ा है। अब हम बात कर रहे हैं, लास्ट वीडियो में हमने द्विबीजपत्री में भ्रूण का विकास पढ़ा था, जबकि अब हम पढ़ रहे हैं एक बीजपत्री में भ्रूण का विकास, ठीक है। देखो, एक बीजपत्री में भ्रूण का विकास द्विबीजपत्री के समान ही होता है, ठीक है, लेकिन एक बीजपत्री के अंदर केवल एक बीज पत्र बनता है, जबकि द्विबीजपत्री के अंदर भ्रूण के अंदर दो बीज पत्र बनते हैं, ठीक है। तो एक बीज पत्र के भ्रूण में केवल एक बीज पत्र का निर्माण होता है और इस बीज पत्र को क्या कहते हैं? स्कूटेलम कहते हैं। क्या कहते हैं? स्कूटेलम कहते हैं, जो भ्रूण के अग्रभाग, भ्रूण के कैसा भाग? अग्रस्थ भाग में तथा प्रांकुर पार्श्व में स्थित होता है, यानी जो भ्रूण के आगे वाले भाग में तथा प्रांकुर के पीछे में स्थित होता है, ठीक है। भ्रूणीय अक्ष को क्या कहते हैं? बीज पत्रोपरिक कहते हैं। भ्रूणीय अक्ष को क्या कहते हैं? बीज पत्रोपरिक कहते हैं। और इस बीज पत्रोपरिक के आधारीय भाग को मूलांकुर चोल तथा शीर्ष भाग को प्रांकुर चोल कहते हैं। तो ये था पहला कि इसके बीज पत्र को हम क्या कहते हैं? स्कूटेलम कहते हैं। और आगे वाले भाग, ये जो भ्रूण, ये कहाँ पर होता है स्कूटेलम? अग्रस्थ भाग और भ्रूण, सॉरी, प्रांकुर पार्श्व में स्थित होता है। और इसके भ्रूणीय अक्ष को क्या कहते हैं? बीज पत्रोपरिक कहते हैं। और इसके बीज पत्रोपरिक के आधारीय भाग को मूलांकुर कहते हैं, मूलांकुर चोल, और शीर्ष भाग को प्रांकुर चोल कहते हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि बीज का निर्माण कैसे होता है। तो द्विनिषेचन के बाद में भ्रूण और भ्रूणपोष, भ्रूण और भ्रूणपोष का परिवर्धन और अंडाशय तथा बीजांड में अन्य परिवर्तन होते रहते हैं। तो देखते हैं ये परिवर्तन कैसे होते हैं। देखो, बीजांड, बीजांड से किसका निर्माण होता है? बीज का निर्माण होता है, जो लैंगिक जनन का अंतिम उत्पाद होता है। बीजांड से किसका निर्माण होता है? बीज का निर्माण होता है, जो लैंगिक जनन का अंतिम उत्पाद है। बीजांड का जो बाहरी अध्यावरण है वो सूख कर कठोर हो जाता है, ठीक है, और क्या कहलाता है? टेस्टा। यानी ये जो कठोर हो जाता है और एक कवच बन जाता है, उसे हम कहते हैं टेस्टा। और इसका जो आंतरिक अध्यावरण होता है वो टैगमेन कवच का निर्माण करता है। इस प्रकार टेस्टा और टैगमेन के बीच में एक कवच बन जाता है। बीजांड का भ्रूणकोश के परिवर्तन के समय नष्ट हो जाता है। वैसे ये जो बीजांड का न्यूसेलस होता है, भ्रूण, भ्रूणकोश का जब परिवर्तन होता है तो ये नष्ट हो जाता है। लेकिन परिपक्व बीज या फिर एक बीजपत्री पादपों के अंदर ये जो भ्रूणपोष है वह एक परत के रूप में पाया जाता है, ठीक है, जिसे हम पेरिस्पर्म या परिभ्रूणपोष कहते हैं। इसका एग्जाम्पल्स हो जाएगा काली मिर्च, ठीक है। फिर देखो, ये जो बीजांड वृंत है, इससे बीज का वृंत बनता है और वृंत जिस स्थान से बीजांड से जुड़ता है उसे हम क्या कहते हैं? हाइलम कहते हैं, ठीक है। और बीजांड द्वार पर एक छिद्र पाया जाता है, बीजांड पर एक छिद्र पाया जाता है जिसे हम बीजांड द्वार कहते हैं। तो ये था बीज का निर्माण। नेक्स्ट टॉपिक में हम नेक्स्ट, नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। Thank you.